Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Indian Institute of Technology Kharagpur की, IIT KHARAGPUR. इनकी तरफ से भी इनवाइट किए गए हैं एप्लीकेशन, जैसा कि मैंने आपको लास्ट वीडियो जो आई I Ts update का था उसमें बताया था। सो iitkgp.ac.in आप जब इस पर्टिकुलर वेबसाइट पर विजिट करेंगे तो इन्फॉर्मेशन देख पाएंगे एंड ऑब्वियसली हम इस वीडियो में phd नोटिफिकेशन या इन्फॉर्मेशन को ही डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले जब आप इस पर्टिकुलर वेबसाइट पर विजिट करेंगे तो देखिए स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे आपको phd प्रोग्राम का ये ऑप्शन दिखेगा, नोटिफिकेशन है, इस पर क्लिक करेंगे, नेक्स्ट पोर्टल ओपन होगा। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन आपको दिख रहा है phd प्रोग्राम का, तो इस पर क्लिक कर लीजिएगा। आफ्टर दैट यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस हैं। तो सबसे पहले ओवरव्यू है, इसके बाद यहाँ पे आप एप्लीकेशन फ़ी देख सकते हैं जो कि नॉन रिफंडेबल होती है, 1000 है अनरिजर्व OBC WS transgender के लिए, सभी कैटेगरी के विमेन कैंडिडेट्स और SC ST PWD सभी के लिए 500 है, ठीक है। उसके अलावा अगर आप किसी कैटेगरी के हैं तो यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक करके फॉर्मेट देख सकते हैं। देन यहाँ पे वेब पेज का ऑप्शन दिख रहा है, तो जो भी सेंटर, स्कूल या डिपार्टमेंट है जिनमें आप इंटरेस्टेड है, जिसमें अप्लाई करने की या करेंगे, तो उससे पहले वेब पेज देख लीजिएगा, एरियाज देख लीजिएगा, प्रोफाइल देख लीजिएगा फैकल्टी की and etcetera. Next information brochure, इस पर क्लिक करके डाउनलोड करेंगे। अभी हम देखेंगे नाउ डेडलाइन। सो देखिए फर्स्ट मार्च से ही एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुके हैं, फॉर्म सबमिशन स्टार्ट हो चुके हैं and deadline is thirty first of March. फिर जो प्रोजेक्ट कैटेगरी है, सिर्फ उन्हें जो भी प्रोजेक्ट कैटेगरी में अप्लाई कर रहे हैं उन्हें हार्ड कॉपी सबमिट करनी है, उसकी डेट है फिफ्थ ऑफ अप्रैल, ठीक है, बाकियों को नहीं करनी है। देन सेकेंड से ट्वेल्थ ऑफ मई के बीच रिटर्न एंड इंटरव्यू होगा जो कि, अ, ऑफलाइन होगा, ठीक है, मोस्ट प्रोबेबली रिस्पेक्टिव डिपार्टमेंट या सेंटर या स्कूल में ही होगा, ठीक है। देन आप बाकी स्क्रॉल कर सकते हैं और देख सकते हैं इंस्ट्रक्शंस हैं यहाँ पे क्या क्या स्टेप्स हैं, फॉर्म फिल करना है, पेमेंट करनी है एंड देन प्रिंट लेना है, आपको भेजना नहीं है। एंड देन यहाँ पे क्वेरीज के लिए आप चाहें कोई भी क्वेरी है, कोई इशू है तो इस ईमेल आईडी पे मेल कर सकते हैं, ठीक है। देन देखिए यहाँ पे दो ऑप्शंस हैं। तो देखिए जब भी शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट्स की लिस्ट आती है या फिर जो लिस्ट आती है ना शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स की, तो आपको मैं लिंक प्रोवाइड करती हूँ, फिर आपको समझ नहीं आता कि ओपन कैसे करना है। सो आई थिंक अभी तक ज़्यादातर, अ, जो भी, अ, सब्सक्राइबर्स हैं वो देख रहे होंगे वीडियो, तो इसलिए मैंने सोचा अभी बता दूँ। अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन दिख रहा है ना, इसी के थ्रू आप अभी अप्लाई करेंगे और जब लिस्ट आएगी ना तो इसी पोर्टल के थ्रू आपको ओपन करना है, याद रखिएगा, राइट। अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करते हैं तो अभी तो आपको अप्लाई करना है, तो यहाँ पे आप रजिस्टर के ऑप्शन पे क्लिक करके रजिस्टर कर सकते हैं। यहाँ पे जो ग्रीन कलर आपको दिख रहा है ना, अभी तो लास्ट डेट दिख रही है, बट जब लिस्ट आएगी तो यहीं पे आपको शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स या जो फाइनल रिजल्ट है वो यहीं पे देखने को मिलते हैं। तो अब याद रखिएगा अप्लाई ऑनलाइन से ही आपको जाना है, तभी आप देख पाएंगे, राइट। क्योंकि अगर मैं इस पोर्टल की लिंक प्रोवाइड करती हूँ तो भी वो ओपन नहीं होता है। नाउ यहाँ पे हमने जो भी इन्फॉर्मेशन थी देख ली, अब हम ओपन करते हैं इंफॉर्मेशन ब्रोशर।
सो यस, ये है information brochure IIT Kharagpur information brochure. सबसे पहले आप कंटेंट्स देख सकते हैं, जनरल है, फिर PhD प्रोग्राम से रिलेटेड है। जनरल सेम है जो हमने अभी वेबसाइट पे देखा है, यहाँ भी सेम है, डेट्स वगैरह हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। फिर इंस्टीट्यूट के बारे में कुछ ओवरव्यू है तो देख लीजिएगा आप यहाँ से, एंड वेबसाइट पे विजिट करके एक्सप्लोर कर लीजिएगा चीज़ों को। आफ्टर दैट यहाँ पे सिमिलरली कुछ इन्फॉर्मेशन है, देन PhD प्रोग्राम, तो यहाँ से आप PhD स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन देख पाएंगे। देखिए सबसे पहले तो डिपार्टमेंट के लिंक्स यूआरएल यहाँ पे दिए हुए हैं, डायरेक्टली क्लिक करके आप वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं, जो स्पेसिफिक डिपार्टमेंट वेब पेज है उस पर विजिट कर सकते हैं। तो क्योंकि यहाँ पे सीट वगैरह की इन्फॉर्मेशन नहीं है तो इसी के थ्रू हम देख लेते हैं कौन कौन से डिपार्टमेंट, सेंटर या, या स्कूल हैं जिनके लिए आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। एंड एरिया, जैसा कि पहले ही बताया, एरिया आपको वेब पेज पे देखने को मिलेगा, यहाँ पे मेंशन नहीं है, राइट। सो डिपार्टमेंट्स में एरोस्पेस इंजीनियरिंग है, then electrical, sorry agricultural and food engineering, architecture and regional planning, biotechnology, chemical engineering, chemistry, civil engineering, computer science and engineering, electrical engineering, electronics and electrical communication engineering, geology and geophysics, humanities and social sciences, industrial and systems engineering, then, uh, mathematics, mechanical engineering, metallurgical and materials engineering, mining engineering, ocean engineering and naval architecture, then physics. Centers में सेंटर ऑफ एक्सेलेंस है in artificial intelligence, then advanced technology development, centre for oceans, rivers, atmosphere and land, land science, then computational data sciences, cryogenic engineering, Indian knowledge systems, then science of happiness, petroleum energy, material science, rubber technology, rural development, then bioenergy renewables, safety engineering and analytics. And schools हैं, सो सबसे पहले बायोसाइंस का स्कूल है, then energy science and engineering, environmental science and engineering, school of telecommunication, nano science, engineering entrepreneurship, then intellectual property laws, then infrastructure design and management, medical science and technology, water resources, quality reliability, school of management. तो ये स्कूल्स थे, सेंटर्स एंड डिपार्टमेंट्स थे। क्राइटेरिया में आपके पास यस मास्टर्स होना चाहिए मिनिमम 60% मार्क्स के साथ, आ, या फिर 6.5 सी जी पी ए, ठीक है। ये आपने देखा कि वेट, अगर आपके पास जो डिग्री है वो engineering, science, commerce, management, law या इक्विवेलेंट में है, बट हाँ अगर एच एस एस में आपकी डिग्री है, ह्यूमैनिटीज, सोशल साइंसेज या आपने एम बी बी एस किया है या ऐसा कुछ, तो उस केस में 55% मार्क्स हैं तो भी आप एलिजिबल होंगे, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं अपीयरिंग, तो हाँ अगर आप अपीयरिंग हैं तो आप एलिजिबल हैं, राइट। नोट में देख लीजिएगा पॉइंट्स को। देन सबसे इम्पॉर्टेंट जिसके बारे में लास्ट टाइम भी कन्फ्यूजन हुई थी, हर बार होती है, देखिए 3.2a, 3.2b, दो टेबल्स हैं, बहुत ही ज़्यादा रेलेवेंट हैं दोनों और डिफरेंस है दोनों में। एक के लिए गेट रिक्वायर्ड नहीं है, दूसरे के लिए मैंडेटरी है। हो सकता है यहाँ लिखा हो गेट नहीं चाहिए, बट जब आप अप्लाई करें लिस्ट आए तो उसमें क्राइटेरिया में उन्होंने गेट को भी कंसिडर किया हो। तो ये सभी डिस्क्रिप्शन यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट का होता है, डिपार्टमेंट का होता है। मेरा काम है इसमें जो लिखा है वो आपको बताना, तो वो मैं आपको बता रही हूँ। थोड़ा सा इसे तसल्ली से सुनिएगा बिकॉज ये इंपॉर्टेंट है। सो टेबल ए देखिए, इसमें जो क्वालिफिकेशंस हैं पहले क्या क्या है, जैसे एम टेक किया हुआ है टू ईयर का, M S M E M S C engineering में है, एम आर्क है, M C M R P है, एम सी पी है, एम फिल टू ईयर्स वाला है, एम बी ए है, पी जी डिप्लोमा है, L L M two year program है। कब किया है, या तो इंटीग्रेटेड एल एल बी के बाद किया है, टू मतलब ten plus two then L L B then L L M, या फिर ten plus two plus three के बाद three years L L B का है, उसके बाद एल एल एम है, या फिर इसके इक्विवेलेंट कोई और डिग्री, ठीक है। नेक्स्ट टेबल है बी वाला, तो यहाँ पे बी टेक है या बी एस सी इंजीनियरिंग है, बी आर्क है, एम एस सी है, एम ए है, एम फिल एक ईयर वाला है, M B A P G diploma two year duration, M B B S है, एक साल एक साल इंटर्नशिप की हो आपने, एल एल बी है, तो इसमें क्राइटेरिया क्या है देख लीजिएगा, थोड़ा ही थोड़ा सा ही डिफरेंस है, ओके। तो अब टेबल देख के डिसाइड कर लीजिएगा कि आपकी डिग्री कौन सी है और वो किस पॉइंट में है, ए में या बी में। अब इसका रेलेवेंस क्या है वो यहाँ पे है। तो देखिए इंस्टीट्यूट असिस्टेंटशिप के लिए अगर थ्री पॉइंट टू बी वाले डिग्रीज़ हैं तो आपको गेट स्कोर चाहिए, आपके पास गेट स्कोर होना चाहिए या नेट होना चाहिए, तभी आप एलिजिबल हैं फेलोशिप के लिए, ठीक है। ए वालों के लिए ऐसा कहीं नहीं लिखा है अभी तक, ओके। सो बस यही डिफरेंस है, यही रेलिवेंस है। फेलोशिप वगैरह पता है थर्टी वन थाउजेंड होती है। देन इंडिविजुअल फेलोशिप है तो नेक्स्ट कैटेगरी वही है कि आपके पास खुद की fellowship and valid award letter हो। स्पॉन्सर्ड है तो आपको कोई और ऑर्गेनाइजेशन स्पॉन्सर करेगा, इसमें आप बिना गेट नेट के भी एलिजिबल होंगे, ओके। एंड बाकी क्या क्या सबमिट करना है वो आप देख लीजिएगा। फिर प्रोजेक्ट के थ्रू है तो एलिजिबिलिटी आप ऑफकोर्स जो भी रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल करते हो एंड स्पॉन्सर प्रोजेक्ट में वर्क कर रहे हो इंस्टीट्यूट के, तो आप एलिजिबल होंगे इस कैटेगरी के लिए। बट हाँ, अगर आपने बीटेक किया है आई टी से या डुअल डिग्री है, डेट से ज़्यादा सी जी पी है, तो आप डायरेक्ट एडमिशन के लिए एलिजिबल होंगे विद इंस्टीट्यूट असिस्टेंटशिप, ठीक है। फिर ये वर्किंग प्रोफेशनल्स के लिए है तो आप यहाँ पे क्राइटेरिया देख सकते हैं। इंजीनियरिंग एंड बेसिक साइंसेज के लिए बीटेक एम एस सी या बी ई होना चाहिए, सेवन पॉइंट फाइव सी जी पी या सेवेंटी परसेंट मार्क्स के साथ, टू ईयर्स का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए साथ में मिनिमम। देन एच एस एस है तो क्या है क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड, ये आप ऐसे देख सकते हैं। देन सभी डिसिप्लिन के लिए कुछ और रिक्वायरमेंट्स हैं, देन स्पेशल नोट्स हैं, फिर सिलेक्शन एंड एडमिशन। तो overall academic performance, written test, personal interview, इस पर बेसिस होगा, इस पर बेस्ड होगा आपका ओवरऑल एडमिशन। सभी चीज़ें ऑफलाइन मोड से ही होंगी। फिर फ़ी वगैरह आप देख सकते हैं, कोर्स वर्क, तो ये एडमिशन के बाद का जो भी चीज़ें हैं प्रोसेस है वो है, ठीक है। रजिस्ट्रेशन, डिग्री, डिफेंस एक्सेट्रा। ना यहाँ पे फॉर्मेट्स हैं, अपेंडिसेस हैं, तो फॉर्मेट वगैरह है। फिर यहाँ वर्किंग प्रोफेशनल्स के लिए गाइडलाइंस हैं, तो अच्छे से देख लीजिएगा। एंड बाकी यस, यही इन्फॉर्मेशन थी।
इस पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी से रिलेटेड। गेट रिक्वायर्ड है फेलोशिप के लिए, बट हाँ ए में अगर आपकी डिग्री है, आपके पास एम टेक वगैरह है तो रिक्वायर्ड नहीं है, ठीक है। कोई भी कन्फ्यूजन है तो जो कॉन्टैक्ट में आपने मेल देखा उस पर मेल कर लीजिएगा। And yes, that is it for today. Video को शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much for watching this video.